आज की वीडियो में हम देखेंगे जीपेट 2020 में जितने फार्मेकलोजिक कुश्चन्स हैं उनका डिसकेशन और उनका आंसर इस वीडियो का ब्लास्ट तक देखिएगा तो इससे आपको जो है अंडरस्टेंडिंग में हेल्प मिलेगी विसके लावा कुश्चन्स किस तरह के आते हैं और जो लोग semester exams दे रहे हैं वो लोग भी अगर gp-ed की त्यारी कर रहे हैं चाहते हैं किस तरह के questions आए तो उसको देखे ताकि जगे जगे पर हम बताएंगे कि semester में किस तरह से परते हैं और जो है जीपेट में क्या difference रहता तो यह जो पहला question है, identify the diuretics which causes the hyperuricemia, tends to raise the serum calcium and also causes the magnesium depletion. तो यहाँ पर पूछा गया है कि आपको diuretics identify करना है, जिसके यह तीनो side effect हो, यहाँ पर side effect mention है, तो यह चार option में से कौन सा diuretics जो है यह शो करता है, यह side effect शो करता है, तो यहाँ पर hyperuricemia है, उसके बाद जो है अपका serum calcium increase होता है, जिसको पर hypercalcemia बोलेंगे and also causes the magnesium depletion. तो चार यहाँ पर option है, acetazolmide, manitol, chlorothiazide and furosomide, तो उपर के दो option देखोगे, तो उनका तो इस side effect होता ही नहीं है, जो की बिल्कुल अलाग है, अब नीचे के दो में confusion आता है, और जो भी solution reference, वो हमने KD3407 edition के reference में लेके लिया है, तो chlorothiazide है, वो आपका जो है, लोग ब chronically long time तक administered करोगे, तब आपका जो है, वो hypokalcemia show करेगा, otherwise जो है, वो hypercalcemia show करता है, chlorothiazide, इसके लाब hyperuricemia भी show करता है, और besides जो है, आपका magnesium depletion, यानि कि magnesium depletion, आपका magnesium level भी इससे decrease होता है, chlorothiazide के through, और वहीं furosomide में भी क्योंकि दिया है, magnesium depletion, तो दो option यहाँ पे confusing है, तो दोनों का, क्योंकि side effect, दोनों में, जो magnesium depletion है, और furosomide में, जो है, आपका calcium excretion को increase करता है, वो calcium excretion को increase करेगा, तो क्या होगा, कि जो आपका cellular level पर जो है, tissue level पर आपका जो, इंटेस्टान ब्लड में क्या होगा, calcium decrease होगा, जो calcium excretion को promote करेगा, तो furosomide है, वो आपका calcium level को increase करता है, तो यह यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा इनोंने, close बिल्कुल जो है, options डालें, थोड़ा सा logic options डालें, कि आगर आप पढ़ेंगे, तो आपको धंक से याद रह जाएगा, वाकी फ्रेंट से इसमें कुछ नहीं है, तो ख्लोरसराइजाइड में, आप calcium deflation दोनों में common है, तो इसलिए answer आपका जाएगा, chloride, thiazide, अब देखिए, जब अपन university और semester की तयारी करते हैं, तब जो है, आपको थियोरी लिखना होता है, वही जी-पैड में, चार में से एक option सही आपको टेक करने होते हैं, वह भी गलत जाता है, तो university में तो देखिए, यह side effect पूछा जाए, तो अपन nausea, vomiting भी लिखिया है, और diuretics का है, वह एक तरह से urine increase करता है, और hypertension में दिया जाता है, तो इस से related भी आप university semester exam में, अगर लिखके आओगे, तो surely आपको number मिलेंगे, और अच्छी तरह से explain करोगे, तो आपको अच्छी number मिलेंगे, इसलिए ज पढ़ते हैं, वो थोड़ा सा difference रहता है, वहीं GPAT में जो है, आपको थोड़ा सा जब पढ़ो तो आपको धंक से देखना है, जैसे देखिए, चारो अप्शन है, अलगला क्लास है, चारो ही diuretics है, पहला कार्बोनिक अनाइटर इस निमेटर एसे टाजोल माइड, मैनिटो साइड एफेक्ट में कुछ भी लिखिया है आपका, वो चलता है, बट नहीं GPAT में काफी close options आते हैं, तो वस रिवीजन के टाइम पे और आप पढ़ते हैं फोड़ा आपको वो देखना है, दूसरा जो आपका question है, वो है, विचो तो फॉलेंग टर्ग पसे एंटी प्लेट ड्रग है, जो आपका ADH हर्मोन है, वेसोप्रेसिन आपने नाम सुनाओगा, वेसोप्रेसिन से नेम मैच करता है, डेस्मोप्रेसिन, एंटी डायोट है, क्लोपीडोगेल है, वो आपका एंटी प्लेटिलेट ड्रग है, जो आपका एंटी प्लेटिलेट एफेक्ट शो करता आपका एरिथ्रोपोएटिन है वह आपका हीमोपोईसे इमोग्लोबिन फॉर्मेशन आपका आरवीसी फॉर्मेशन में हल्प करता है तो यहां पे एंटी प्लैटिलेट ड्रग आपका एफेक्ट है लोपीडो ग्रेल next question आपका है identify anti-arrhythmic drug that increases the duration of qt wave and decreases the sinus rate and where it has no effect on the qrs complex अब आपन जब भी question पढ़ें तो यहां पे अपन को underline करके अपन को देखना है कि separate करें कि क्या क्या चीज पूची है और क्या drug है उसके अलाबा accept not यह चीज भी आपको question में देखनी कहीं लिखा रहे था है accept कहीं लिखा रहे था है not correct किये यहां पर तीन चीज़ें पूची गई है कौन से drug है इसमें से जो आपका qt wave duration increase करता है ECG में sinus rate आपका decrease करता है और आपका qrs complex पर कोई effect नहीं होता है तो यहां भी चार option में anti-arrhythmic drug है तो lidosign है जो वो जो है आपका qt interval को increase नहीं करता है qt interval को prolong नहीं करता है वहीं विरापा मिल है calcium channel blocker है जिसका कोई effect नहीं देखा गया है आपका qt interval qrs complex पर भी तक क्यूनिदेन जो drug है वो qt interval sales इंक्रीज करता है qrs complex को भी ब्राड करता है इस सब्सक्राइब करे थायं है वहplease करते है और qrs complex को इंक्रीज करता है है ECG में यह आपका वेव जाती हैं तो आंसर यहां पर आपका जाएगा अमाय डारों अब यहां भी चारों आपके हैं यह देखें आप तो बस पड़ते टाइम आप जो है थोड़ा सा रंसे बने जो भी करेक्टर स्टेक है साइड इफेक्ट्स है और इसके लाबाए आपको एपिटेट रिवीजन करना है यह चीज़े उसके बाद आपनेक्स देखते हैं इससे आपको एक आईडिया लग जा स्थाइब कुछ नया टूपुल्टो में पोटेश्यम आयन चैनल अर ओपन बाइविच और फॉलाइग केटेगरी ऑफन अब टूपुल्टो में पोटेश्यम आयन चैनल है वह किस अनस्थेटिक्स कौन सी के एक्टेगरी के इससे ऑपन होता है हेलोजिटिट इनिस्टेट पे तो इसलिए वो दोनों options आपके हट गए वहीं opioid analgesics आप देखोगे तो वो potassium channel को open करते हैं तो ज़्यादतर लोगों को लगा इसमें opioid analgesics होना चाहिए but two poor domain potassium ion channel and potassium channel सी दोनों different potassium channel different है जबकि two poor domain potassium ion channel different है तो इसका answer है हेलो जे इनेटेड इनेशनल एनेस्टेथिक जो आपका isoflurin और डेसोफलवेन और जो आपका हेलो थेन होता है वो two poor domain potassium ion channel को open करते हैं हालनकि KD387 एडिशन में मुझे यह मिला नहीं बड़ आप कोई ही बुक में आपको मिले किसी भी बुक में तो आप प्लीज कमेंट करके बताईएगा नेक्स्ट जो कुश्चन है आपका accept one of the following pair represent the drug use in the treatment of the glaucoma and their primary mechanism select the wrong pair from them अब इसमें से यह पूछा गया है कि कौन से एक drug है जिसका जो primary mechanism है और इसका जो drug class है वो wrongly pair है wrongly miss match है तो पहले तो अपन को कुश्चन भी जखना है एक्सेप्ट और रॉंग पियर तो अपन को रॉंग पियर सेलेक्ट है ना इसमें से बाकी जित्ती भी यह ड्रग्स हैं आपका क्लोक मायोट्रीट होती है टॉपिकल पोस्टा गेंडिंग एनलोग्स जो कि आपका इंक्रीज करेगा एक्वस आउट फ्लो तोपिकल कार्बोनिक एनेडेस इनिविटर जो कि आपका डिक्रीज करेगा एक्वस फॉर्मेशन को टॉपिकल मायोटिक्स जो कि आपका इंक्रीज करेगा एक्वस आउट फ्लो को वहीं टॉपिकल बीटा एड़नेर्जिक ब्लोकर जो कि आपका increase करेगा aqueous outlook को तो ये चारों जो है options DNA में से अपन को select करना है कि कौन सा drug का mechanism यहाँ पर wrongly pair है गलत है तो इसमें से जो है आपका prostagranding analog increase करता है aqueous outlook को carbonic energy decrease करता है aqueous formation को वहीं आपका जो beta adrenergic blocker है वो aqueous formation को decrease करता है ना कि aqueous outlook को तो यहाँ पर correct option जाएगा topical beta adrenergic blocker जो कि आपका aqueous formation को decrease करता है ना कि aqueous outlook को तो यह option जो है आपका wrong है mechanism के respect में उसके बाद maloxicam belong to which class of the non-steroidal anti-inflammatory drug NASID यह simple classification पूचा गया है तो इसका answer होगा preferential cox to inhibitor अब देखिए सब तरह के questions आते हैं कुछ questions logic basic है तो कुछ questions वहीं जैसे two pair two poor potential domain channel knowledge का था यह simple classification पर बेज़ दें तो basics आपका सबसे पहले clear होना चाहिए उसके लिए आप बस daily आप रिवाइस करें पढ़ाएं धन से next question यह बहुत अच्छा questions है जहां पर options काफी नोंने closely दी है co-trimoxazole is combination of the trimethoprim with sulfamethoxazole which of the following statement is correct about the co-trimoxazole तो co-trimoxazole जो combination है वो आपका trimethoprim और sulfamethoxol antibiotic से मिलके बना होता है अब co-trimoxazole के reference में कौन सा option इसमें से कौन सा statement जो है वो correct दिया है तो most effective ratio of the time methoxazole and sulfamethoxol in plasma is 20s to 1 उसके बाद trimethoprim sulfamethoxol are administered in dose ratio of 5s to 1 to achieve optimal synergistic effect co-trimoxazole is contraindicated during the pregnancy यह वो प्रेगनेंसी की time पर इसको contraindicated है इसको नहीं देना चाहिए co-trimoxazole is ineffective in treating the respiratory tract infection जो आपका respiratory tract infection है उसमें जो है co-trimoxazole आपका ineffective होता है अब अपन फर्स्ट दो option देखें तो जो आपका ratio होता है आपका जिस combination में co-trimoxazole बनता है वो आपका ratio 1 is to 20 होता है तो यहाँ पर just ratio reverse कर दिया है बाकी सब कुछ सेम है तो आप ढंक से पढ़ो ता आप इसको और review अदरवाइस करोगे तब catch कर लोगे अदरवाइस अपन जस्ट सुपर फीचली पढ़ते हैं और फिर जब बाद में course जादा हो जाता है तो यही चीज केंफ्यूज करती है इसी वज़े से रिवर्स रेशो दिया है चेक करने के लिए तो जो करेक्ट रेशो होगा वह आपका ट्राइमितो प्रेम सफा में तो जो आप दोगे वह होगा बने सब्सक्राइब करेशो जादा होगा हमेशा याद रखेंगे यहां पर रिवर्स दिया गया है तो इस वज़े से उपर के दो सब्सक्राइब करें यहां पर जो आंसार है वह आपका ट्राइब कोली है विच्वन अफॉर्ग सच्वेशन कि Metabolic Acidosis डजं आउकर इन में से कौन सी सिट्वेशन हैं जिसमें Metabolic Acidosis नहीं होता है यह वह थोड़ा सा बेसिक कुछ है आपका थोड़ा नौलीज होनी चाहिए कि Metabolic Acidosis क्या होता है तो अपन देखते है Metabolic Acidosis जो condition होती है उसमें body में Acid Formation increase हो जाता है acid बढ़ जाता है H positive wine increase हो जाता है तो acid increase होगा तो already PHB increase होगा acid formation होगा body में सीधी सी बात है तो अपन को चार option में से ये देखना है कि कौन सा इसमें से गलत है तो अपन वही question पढ़ते समय यही देखना है कि doesn't occur और विचाओ तो falling is wrong except यहीं देखें यहां पर doesn't पूछा गया यानि कौन सा situation गलत है यह फुल्फिल नहीं करता है तो acidosis में आपका acid formation होता है body में H positive wine increase हो जाते हैं तो first है production of less amount of lactic acid यानि की lactic acid का formation less होता है second आपका अब देखे रीनल का काम क्या होता है आयन absorb करना अब आयन अगर लीनल failure होगा तो एक तरह से आयन एब्सॉर्ब नहीं करेगा तो hydrogen को भी absorb करता है एब्सॉर्व नहीं करेगा तो जो है आपका फिर से जो है आपका इस पोजिटिव कोड़ी में ही रहेगा तो बड़ेगा इसके लाभ़ा एसेट अजोल माइड का आप देखोगे एडिनिस्ट्रिशन साइड इफेक्ट ही होता है में डाइबिटीज में भी कीटो एसेडोस होता है तो तो मेटावलेकॉसिद अल्रेडी एसेड फॉर्मेशन इंक्रीज होता है तो फस्ट वन जो है वह सूट नहीं करेगा वह रॉंग है क्योंकि एसेड फॉर्मेशन होता है तो एसेड कमाउंट ज्यादा हमों चाहिए जबकि यहां पर लिखा है लेस अमाउंट अव्द लेक्ट गैंगलियोन स्टेमिलेटिंग एजेंट के बारे में पूछा है विच थ्री ओफ फॉल्वाइग आपको यह दंग से पड़ें उसको और नीचे ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करके पताना है stimulation of the sympathetic ganglia and adrenal medulla leading to the cardiovascular response iska stimulation is a cardiovascular response देता है initial transient stimulation and then a more persistent depression of all autonomic ganglia third day apka marked depression of CNS leading to the analgesia my fourth a chronic exposure caused a marked increase in the density of the nicotinic receptors contributing tolerance and the dependence last time combined activation of the parasympathetic ganglia and the cholinergic nerve ending by the nicotinic result in increased tone in the motor activity of the bowel inhibition of salivary and the bronchial secretion that is followed by the stimulation तो यहाँ पर 6 आपके statement है इन में से आपको तीन select करने हैं जो कि ganglionic stomach agent के लिए करेक्ट है तो यहाँ पर जो है आपका A, B और D यह तीन जो है आपके statement वो physiological effect शो करते हैं गेंगलियों किस्टमरीटिंग एजेंट का तो यहाँ पर आंसर आपका second जाएगा A, B, and D statement इस तरह के बड़े questions में बावस आप सारे options रंग से पढ़ा कीजिए आराम से पढ़ना है क्योंकि टाइम वहाँ पर अब यहाँ पर आपन देखेंगे नॉट पूछा गया है मतलब की जो आपका अड्रीनलीन का ब्लड प्रेशर पर एफेक्ट होता है ट्राइड एफेक्ट राइड यानि थ्री तो इन में से कौन सा जो है वो एफेक्ट शो नहीं करता है वैसा प् retrouक्सलोंस स्क्सक्राइड प्रेक्मर करतूण इस में के ट्राइड एफेक्ट में यहां पर आंसर आपका जो है हुज जाएगा थर्ड कि आपका इंक्रीज करता है बाई एड्रन रेसेप्टर्स उसके बाद जो आपका नेक्स्ट है अब यह अपन देखेंगे विच आफ दो फॉलाइंग इस नॉट प्रॉपर्टी ऑपर्टी की नहीं होती है तो इसमें से लास्ट ऑप्शन है यह करते हैं तो अपन को ऐसे देखना था कौन सा नहीं है उसके बाद आपन देखेंगे विच आफ फॉलाइंग ग्रॉप इस्टेबलाइज इस दा कार्बो के टाइन इन एलेक्ट्रोफिलिक अरोमेटिक सब्स्टिटिउ लाइज है। इसमें पूछा है कि कौन सा जो गॉप है वो कार्बो के टाइन को स्टेबलाइज करेगा अब अपने को यह देखना है कौन सी स्पीशीज इस्टेबल रहेधैं यहां-प आपको यह पासिपल रहे हैं वह जिस्पे Cover ची सबसे कम होगा या निव्ट्रल स तो अपने को यह देखना है कि यह जो ऑप्शन से इसमें से कौन सा ग्रुप है वह क्वार्व केटन को स्टेबलाइज करेंगा अब स्टेबलाइज कैसे करेंगा बाए डिक्रीजिंग दचाज डेंसिटी अब जो है पॉजिटिव चार्ज यह जितना कम रहेगा उत्ता ज्या और कर्णोव चार्ण को कौन डिर्टी और करेंगाइज करेंगा सिंपल सी तह जो गे तो पॉजिटिवच घ्रज कैंद T तो इसमें से negative charge किस पे होता है, loan pair, अब loan pair जिस पे present है, वो negative charge होता है, तो जब loan pair group add होगा इस पे, तो वो आपका charge slowly decrease करेगा, आप चार options देखोगे इसमें से, तो बाकी सब में double bond है, आपका NO2 है, COOH है, आपका LDH, आपका CN है, तो जहां पे double bond है, वो क्या होता है, double bond में आपका negative charge oxygen की तरफ चला जाता है, और एक आपका हो जाता है, positive resonance formation हो जाता है, तो वो उल्टा positive charge हो जाता है, तो वो और charge को increase करेगा, अगर यही कार्बो एनाइन होता, तो आपका जो positive charge हो आपका double bond है, वो उसका charge decrease करता है, लेकिन यहाँ पे जो loan pair है, loan pair पे negative charge होता है, वो आपका कार्बो केटन का charge decrease करेगा, चार्ज़ डिक्रीज होगा, तो अपने आप यह stabilize होगा, तो आप हमेशा यह याद रखना, कि जो आपका negative charge है, जो आपका loan pair है, वो कार्बो केटन को stabilize करेगा, stable वो होगा, जिसका charge less होगा, अब कार्बो केटन positive charge है, अब charge positive को less कौन गवाधे यह और गनी च्वेस्टी का कुश्चन जिसमें आपको बेसिक्स पता होना चाहिए यह कोई डारेक्ट अपका ऐसा नेम रिएक्षन या रिएजेंट वाला नहीं है कि आपको बेसिक्स पता होना चाहिए ज़िस्पल और जो आपका जहां डबल बॉंड है तो डबल बॉंड है वह आपका कार्बो एनाइन अगर नेगेटिव चार्ज यह वहाँ पर जो है इसको स्टेबलाइज करेगा यह चीज आप अच्छे से याद रखना उसके बाद जो है आपका क्योंकि NH2 और OH इन दोनों पर लोन पेर होते हैं वहीं COOH, CHO इन में डबल बॉंड है यह कि थर्ड ऑप्शन में डबल बॉंड नहीं है कहीं भी अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपका The mechanism of anti-epileptic effect of the lemotrigin is by अब इसमें से आपका mechanism of anti-epileptic effect of lemotrigin जो एक आपकी anti-epileptic drug है इसका mechanism पूछा है आपका anti-epileptic drugs बहुत important है हलो पूछा जाता है इक पूछन तो एक minimum demand topic है इसमें इनिबिशन अफ ग्लूटामीट रिलीज, इसके बाद ब्लॉकेड अफ नम्डी रेसेप्टर्स, और आपका इनिबिशन आफ कैल्शियम चैनल, इनिबिशन आफ सोडियम चैनल, तो इसमें आपका जो कैल्शियम चैनल है, वो कौनसी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग जो इसलिए जो आंसर है, यह आंसर की बाद में एंटी ने चेंज किया था, या तो उसको बोनस जाना चाहिए, या फिर एंटी ने चेंज किया था, क्योंकि केडी तरिपाथी 8th एडिशन में तो आपका चैनल भी दिया है, कैल्शियम भी और सोडियम भी मल्टी चैनल है, वही आपका जो डाइग्राम में केडी तरिपाथी में वह आप देखेंगे, 7th एडिशन में तो आप पर सोडियम चैनल है, उसके बाद आपका है, वह आपका अप्योड रिसेप्टर, अब ओप्योड रिसेप्टर के जो सब्टाइब होते हैं, इन चारों में से कौन सा एक सब् तो इसमें से जो मू है, वह आपका है इन चारों में के लिए इसकी आपनेटी रहती है, तो इसका आणसर हागा, गामा गामा इस नौट एं ओप्योड रिसेप्टर, उसके बाद आपका जो है, which of the following statement with respect to the carbacol is not correctly identified, यहाँ पर नौट दिया है, यहाँ पर नौट दिया है, मतलब कौन सा जो सही नहीं है मतलब गलत कौन सा है पहले थपन को यह देखेंगे काई उसके बाद यहाँ पर चार ओप्शन दीए है इसमें से कौन सा गलत है वो देखना आपको इट पजेस बहुत मस्करानिक एंद निकोटिनिक एक्शन इट कैन बी अडिमिस्टर ओरली इट इसमें से जो है गलत यह है ओर सेप्टिबल तो है टो लाइसे टाइल कोलीन यह यहां पर आंसर आपका थर्ड जाएगा वहीं D-Tuber Curine produces the skeletal muscle relaxation by inhibiting nicotinic receptors in the neuromuscular junction, ganglionic nicotinic receptors, musculinic receptors and alpha-adenergic receptors अब इसमें से कौन सा आपका D-Tuber Curine है वो आपका skeletal muscle को relax करता है अगर आप option भी देखो तो option भी neuromuscular junction लेखा है तो वहां से देखके भी अब टिक कर सकते हो, answers का first ही है, neuromuscular junction है तो वहीं पर जो skeletal muscle को relax करेगा और वहां पर nicotinic receptors present होते हैं, उसको inhibit करके skeletal muscle को relax करता है उसके बाद अपना जो last question है, यह आपका clinical trial पर, identify the phase of clinical trial having the following feature अब कौन सा phase है, उसमें यह features present होते हैं, वह अपन को देखना है, trial is conducted on about 3000 patients, purpose of the trial is the therapeutic confirmation, safety and tolerability is evaluated on the wider scale, completion of the trial is followed by the new drug application, यह चार जो आपके options दिये हैं, तो यह कौन से phase आपका इस शो करता है, तो इसमें phase 1 होता है, वह human pharmacology phase होता है, उसके बाद phase second होता है, उस phase में भी नहीं होता है, उसमें जो है 100, 2, 3, 500 patient almost लिये जाते हैं, और आपका जो third phase होता है, जिसे आपन बोलते हैं, तो यह answer है, उसमें आपका जो 3000 patient पर trial किया जाता है, और जो trial completion के लिए जो है, new drug application को follow किया जाता है, उन्हें आपका वो दिया ज होता है, कि drug जो market में आने के बाद, उस पर क्या survey होता है, तो friends, बताईए कि ये video कैसा रहा, और इसमें जहां तक हो सकाता है, अपने सारे questions के answers आपको बताए, Thanks for watching.